हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग इस तरह निम्नलिखित है। पहला है, इसे सांचे खिलौने, सांचे खिलौने, सिरेमिक बर्तन, सिरेमिक बर्तन आदि बनाने में इसका जो है प्रयुक्त किया जाता है, इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है सजावटी सामान, मूर्तियाँ आदि इस इससे बनाए जाते हैं, ओके। नेक्स्ट है इसका इस्तेमाल है अस्पतालों में अस्थि विभाग, यानी कि हड्डी, अस्थि मतलब क्या होता है, हड्डी, ओके। बोन, आपके जो बोन होते हैं, हड्डी होते हैं, हड्डी विभाग जो होते हैं अस्पताल में, ओके। और दंत विभाग यानी दांत वाले जो विभाग होते हैं डॉक्टर लोग, ठीक है, इसके द्वारा जो है इसका जो है पर्याप्त किया जाता है, ओके। इसका जो है पर्याप्त यहाँ कर दीजिएगा, पर्याप्त, पर्याप्त किया जाता है। यह टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होता है, ओके। और टूटी हुई दांतों, टूटी हुई दांतों के स्थान पर नकली दांत लगाने के संचेब, सांचे बनाए जाते हैं, ओके, सांचे बनाए जाते हैं, ओके, सांचे बनाए जाते हैं। इसको अलग कर देना यहाँ से, सांचे बनाए जाते हैं, ठीक है, ओके। नेक्स्ट इसके उपयोग की बात कर लेते हैं। देखिए भवनों मतलब, भवनों मतलब कह सकते हो आप महल, महल कह सकते हो, घर बोल सकते हो, ठीक है। भवनों की दीवारों और छतों पर समतल करने और उन पर डि, डिजाइन, ओके, डिजाइन, डिजाइन या फिर डिजाइन का लीजिए, डिजाइन के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ओके, यानी डिजाइन बनाना हो छत पे, ठीक है, ओके। नेक्स्ट इसका उपयोग है अग्निशमन संबंधी सामग्री। अग्निशमन मतलब अग्निशामक जो है, आग, आग को बुझाने वाले, बुझाने वाले जो होते हैं, जो उसमें केमिकल मिलाया जाता है, आग को बुझाने वाले केमिकल जो होता है उसमें भी इसका उपयोग जो है किया जाता है, ओके, तैयार करने के लिए किया जाता है, ठीक है, अग्निशामक यंत्र को तैयार करने में किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इसका उपयोग है प्लास्ट प्रयोगशाला, प्रयोगशालाओं में गैस का रिसाव इस रिसाव इससे रोका जाता है, गैस का रिसाव जो है इसी से रोका जाता है प्रयोगशालाओं में, ठीक है। तो यही आपका हो गया इसके जो है आ, मतलब इसके उपयोग प्लास्टर ऑफ पेरिस के, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ, ठीक है। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, उस इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर भी कर देना, ठीक है। बहुत ही मेहनत के बाद वीडियो आपके लिए मैं बना पाता हूँ, ठीक है। आज के लिए इतना ही, सो थैंक यू यार।